चलिए चेहरे के सबसे बढ़िया उपचार, झुर्रियों और रूखी स्किन के उपचार की बात करते हैं। स्किन शरीर की सबसे बड़ी ऑर्गन है और जो कुछ भी आप स्किन पर लगाते हैं, वो आपके शरीर में अब्सोर्ब हो जाता है और फिर वो चीज़ आपके लिवर तक पहुँच जाती है। मुझे बड़ी हैरानी होती है कि लोग कैसी कैसी चीज़ें स्किन पर लगाते रहते हैं। लोग अपनी स्किन पर केमिकल्स, लोशन, मेकअप और ऐसी ही कई चीज़ें लगाते हैं। लोग स्किन को स्क्रब करते हैं, उसे स्टेरिलाइज करते हैं। आपकी स्किन पर फ्रेंडली बैक्टीरिया रहते हैं और अगर आप स्किन को स्टेरिलाइज करते हैं तो स्किन लाल हो जाती है, स्किन रूखी पड़ जाती है या कभी कभार स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाती है। इसलिए हमें अपनी स्किन पर कोई भी टॉक्सिक चीज़ नहीं लगानी चाहिए। अगर आप प्रदूषण वाले वातावरण में रहते हैं या आप एक्टिव या पैसिव स्मोकिंग करते हैं तो ये सभी चीज़ें शरीर के अंदर चली जाती हैं। आप जिस पानी से नहाते हैं उसमें फ्लोराइड और क्लोराइड हो सकता है और ये चीज़ें भी आपके शरीर के संपर्क में आती हैं। सूरज की यूवी रेडिएशन आपकी स्किन को खराब कर सकती है। इन सबके अलावा आप कई चीज़ें खाते भी हैं। आप कुछ चीज़ें पीते भी हैं, आप शराब पीते हैं या ट्रांस फैट्स खाते हैं, ये सभी चीज़ें आपके शरीर में घुस जाती हैं और आपकी स्किन को प्रभावित कर सकती हैं। मुझे लगता है कि कम फैट वाली डाइट खाना आपकी स्किन के लिए सबसे ज़्यादा हानिकारक है क्योंकि स्किन मुख्य रूप से प्रोटीन और फैट की बनी होती है। जब मैं प्रैक्टिस कर रहा था उस समय कुछ लोग मेरे पास आते थे, वे कम फैट वाली डाइट ले रहे थे। कुछ लोग तो कीटो डाइट में भी कम फैट खाते थे, जिसे आइडियल प्रोटीन डाइट कहते हैं, जिसमें लोग कम कार्ब और बहुत कम फैट खाते हैं। लोग उसमें बहुत खराब क्वालिटी की चीजें खाते हैं। लोग प्रोटीन के रूप में सोय प्रोटीन आइसोलेट्स लेते हैं। मैंने जब उन्हें ध्यान से देखा तो मैंने महसूस किया कि उनकी स्किन ज्यादा बूढ़ी दिखने लगी थी। केवल उनकी स्किन ही नहीं बल्कि उनके बाल भी सफेद होने लगे थे। वे बूढ़े होने लगे थे। हम जितना ज्यादा जंक फूड खाते हैं, हमारी स्किन उतनी ही तेजी से बूढ़ी होने लगती है। अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड्स की बात करते हैं। कॉर्न को सिंथेसाइज करके उसे कॉर्न शुगर या हाई फ्रुक्टोज कॉर्न सिरप में बदला जाता है। इसके जरिए सिंथेसाइज की गई सिंथेटिक शुगर, सिंथेटिक स्टार्च और कॉर्न स्टार्च बनाए जाते हैं। फिर इनसे भी ज्यादा हानिकारक चीज बनाई जाती है, जिसे सीड ऑयल या फैक्ट्री में बनने वाले रिफाइंड ऑयल कहते हैं। ये ऑयल बेहद अनस्टेबल होते हैं। ये शरीर में बहुत ज्यादा ऑक्सीडेशन पैदा करते हैं। इनके कारण आपकी आर्टरीज के अंदर, ऑर्गन्स और विभिन्न टिश्यूओं में इन्फ्लेमेशन पैदा होने लगती है और स्किन भी इससे अछूती नहीं है। इन तेलों की हानिकारक बात यह है कि ये हमारी सेल मेम्ब्रेन और स्किन में जमा होने लगते हैं और ढाई से तीन साल तक वही चिपके रहते हैं। जब आप बहुत ज्यादा मात्रा में ऐसे सीड ऑयल खाते हैं जिनमें बहुत ज्यादा ओमेगा सिक्स होता है और पर्याप्त ओमेगा थ्री नहीं होता, जो आपको फिश ऑयल या कॉड लिवर ऑयल से मिल सकता है, तो आपकी स्किन की पपड़ी निकलने लगती है, स्किन रूखी और लाल हो जाती है क्योंकि ये दोनों तेल एक दूसरे से मुकाबला करते हैं। और मैं यहाँ soy, corn, canola, cotton seed, safflower, sunflower oil की बात कर रहा हूँ। ये ऑयल हेक्सेन की मदद से बहुत ज्यादा प्रोसेस किए जाते हैं। इनसे गंध निकाली जाती है, इनका रंग भी बदला जाता है।
मैं आपको बताना चाहता हूं कि ओमेगा सिक्स ऑयल जैसे कि सनफ्लावर ऑयल को क्रीम्स, चेहरे की क्रीम्स में डाला जाता है। इनसे आपकी स्किन रूखी हो जाती है, आपकी स्किन बूढ़ी दिखने लगती है। आपको ये भी सुनिश्चित करना होगा कि आपकी स्किन क्रीम में कोई भी अल्कोहल मौजूद ना हो। पिछले सौ सालों से हमने अपनी डाइट में वनस्पति तेलों का इस्तेमाल 1600 गुना तक बढ़ा दिया है। यहाँ तक कि पिछले 20 सालों में हम इसकी खपत दुगनी कर चुके हैं। ये बहुत ज्यादा इन्फ्लेमेशन पैदा करते हैं, इनसे स्किन भी ऑक्सीडाइज हो जाती है। मैं आपको सलाह दूंगा कि आप 30 दिनों के लिए वनस्पति या रिफाइंड तेल छोड़ें। आप इसे ऑयल डिटॉक्स कह सकते हैं और आपको पता चलेगा कि आपको ऐसा करने से सेहत से जुड़े कितने फायदे मिलते हैं। इससे केवल आपकी स्किन ही नहीं बल्कि पूरे शरीर को फायदा मिलेगा। आपको केवल थोड़े समय के लिए ये सभी ऑयल छोड़ने होंगे। आप अपनी स्किन पर क्या लगा सकते हैं? आप अपनी स्किन पर ग्रास फेड एनिमल फैट या टैलो लगा सकते हैं। आप अपनी स्किन पर टैलो लगा सकते हैं। आपको मेरी बात पूरी सुननी चाहिए। ये सुनने में आपको थोड़ा अजीब लग सकता है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि फैट या चर्बी की केमिस्ट्री और आपकी स्किन की केमिस्ट्री एक जैसी ही है। वैसे लैटिन में चर्बी को सीबम कहते हैं। सीबम स्किन का वही तेल है आपका शरीर जिसका उत्पादन करता है। चर्बी से आपकी स्किन ऑक्सीडाइज नहीं होगी, स्किन में इन्फ्लेमेशन भी पैदा नहीं होगी। इसमें विटामिन ए, डी, ई और विटामिन के मौजूद होता है। इसमें सी एल ए भी होता है, जिससे स्किन में नमी बनी रहती है और चर्बी नारियल के तेल की तरह नहीं है। इससे आपकी स्किन ग्रीसी और ऑयली नहीं हो पाएगी। इससे आपकी स्किन बहुत मुलायम हो जाएगी, त्वचा स्वस्थ होने लगेगी। इसमें मौजूद कई न्यूट्रिएंट्स की मदद से आपकी स्किन के डार्क स्पॉट्स कम होने लगेंगे, आपकी झुर्रियां भी कम हो जाएंगी। आपको एक हफ्ते तक इसे आजमाना चाहिए और देखना चाहिए कि इससे आपको क्या फायदा मिलता है। जहां तक इसमें मौजूद फैट की बात है तो इसमें 50% सैचुरेटेड फैट होता है। इसमें ओलिक एसिड भी होता है, जो एक बहुत अच्छा मॉइस्चराइजर है। इसमें पल्मिटिक एसिड भी होता है, जो आपकी स्किन को मुलायम बनाता है। इसमें स्किन को रिपेयर करने वाला स्टेरिक एसिड भी होता है। इसमें लिनोलिक एसिड भी होता है, जो कि एक ओमेगा सिक्स फैट है, लेकिन इसकी मात्रा केवल दो प्रतिशत ही होती है। वैसे मैं टैलो के किसी खास ब्रांड की सलाह नहीं दे रहा हूं, लेकिन आप रिव्यू पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं कि लोग ज्यादा करके किसकी सलाह दे रहे हैं। आपको ओमेगा सिक्स ऑयल वाले केमिकल मॉइस्चराइजर के बदले स्किन पर टैलो लगाना शुरू करना चाहिए। आपको कई बड़े बदलाव दिखाई देंगे और इसमें कोई केमिकल भी नहीं होता। ये एक ऐसा सीक्रेट है जिसे भुलाया जा चुका है और हम इसका इस्तेमाल बहुत समय पहले किया करते थे, लेकिन फिर दूसरी चीजों से हमने इसे रिप्लेस कर दिया क्योंकि किसी ने हमें ये बताना शुरू किया कि सैचुरेटेड फैट हानिकारक होते हैं। असल में अगर हम बहुत ज्यादा अनसैचुरेटेड फैट खाते हैं तो ऐसा करना आपके लिए हानिकारक साबित हो सकता है। हम जिन प्रकार के अनसैचुरेटेड फैट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं वे बिल्कुल भी सेहतमंद नहीं हैं।
आपको दो काम करने होंगे। आपको अपनी डाइट से ओमेगा सिक्स रिफाइंड तेलों को निकाल बाहर करना होगा और अपनी स्किन पर टैलो लगाना शुरू करना होगा। ओमेगा थ्री के लिए आपको फिश ऑयल या कॉड लिवर ऑयल लेना शुरू करना चाहिए और कुछ ही हफ्तों में आपको अपनी स्किन में बड़ा बदलाव दिखाई देगा। इसे आजमाएं और नीचे कमेंट करें। अगर आपने रूखे सूखे हाथों का ख्याल रखने पर बनाया मेरा वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे यहाँ देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।